हेलो दोस्तों, जय हिंद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आज हम आपको सवाल बताने जा रहे हैं अभाज्य गुणनखंड विधि से वर्गमूल कैसे ज्ञात किया जाता है। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल और सरल भाषा में आपको बताएंगे, एक ही बार में समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा वर्गमूल कैसे ज्ञात करें, उसके लिए तीन स्टेप होते हैं। सबसे पहले इसका हम लासा निकालते हैं, ठीक है, और लासा निकालने के बाद इनके जोड़े बनाते हैं। जोड़े किसके बनाते हैं? सम संख्याओं के जोड़े बनाते हैं। वो भी आपको हम बता रहे हैं कैसे। देखो, सबसे पहले ये हम चलो पहले वाले के निकाल रहे हैं, एक सौ चवालीस लिखे हैं, ठीक है, इनका लासा निकालेंगे एक सौ चवालीस का। तो सबसे पहले सबसे छोटी संख्या से काटेंगे, सबसे छोटी संख्या दो, इससे काटेंगे तो ये जाएगा सात बार, दो सत्ते चौदह, ये चार बच्चे तो ये दो बार में जाएगा, ठीक है। फिर ऐसे इसे काटेंगे। और एक बात ध्यान रखो, ये, ये दो की विभाज्यता का नियम है कि जिन संख्या के लास्ट में सम हो या जीरो हो वो संख्या दो से विभाजित होगी। तीन की विभाज्यता ये कहती है ये संख्याओं के अंक ये दिए गए हैं, इनका योग करने पर अगर तीन से कोई संख्या विभाजित होती है तो वो तीन से पूरी पूरी विभाजित हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले ये दो से इसका लास्ट वाला जो डिजिट है वो सम है, तो ये दो से पूरी तरह कट जाएगी। दो से काट दो, दो तिया छः, बचेगा यहाँ पर एक, ठीक, हो गए बारह और दो छंग बारह। फिर दो से काटो, दो इक्कन दो, दो अट्ठे सोलह, फिर ये दो से कट जाएगा, दो नेम अठारह। अब ये दो से नहीं कटेगा, ठीक है, दो से नहीं कटेगा, ये तीन से कट जाएगा, तो तीन से तीन बार जाएगा, तीन तिया नौ, तीन इक्कन तीन। अब एक बात यहाँ पर ध्यान रखनी है आप लोगों को, ये वर्गमूल निकालना है हमें, तो क्या करना पड़ेगा, ये संख्या जो समान संख्या दी हुई है इनका पेयर बना लेना, मतलब इनकी जोड़ी बना लेनी है। यहाँ पर दो हैं तो दो ये कितनी बार लिखे हैं, दो बार लिखे हैं, आपको एक बार लिखने हैं, ठीक है। फिर ये दो देखो जोड़ा में है तो दो बार आए हैं तो तुम्हें एक बार लिख लेना है, फिर गुणा का निशान लगाना है, ठीक है। ये तीन देखो जोड़े में है, तुम्हें क्या करना है, इनका जोड़ा बना लेना है, एक जोड़ा बनेगा, ये तीन यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। अब क्या करोगे, अब करना है कि ये सब संख्या इनके गुणा करो, दो गुणे चार, चार हो जाएंगे, चार तिया बारह, ठीक है, मतलब इनकी इनकी गुणा की तब चार आए और चार की फिर तीन से गुणा की तो बारह आ गए। तो ये हमें पता चल गया है किसका वर्गमूल है, तो ये बारह का वर्गमूल है, ठीक है।
ऐसे ये दूसरा सवाल है, सवाल नंबर दूसरा है पाँच सौ उनतीस। तो इसका कहा है कि वर्गमूल ज्ञात करो। तो देखो पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल कितना होता है ये तुम्हें ज्ञात करना है। तो इससे का भी हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे, लेकिन इसमें एक बात ध्यान रखो, ये संख्या ना तो दो से कटेगी क्योंकि इसका इकाई का अंक सम नहीं है और ना ही जीरो है, ना ये दो संख्या तीन से कटेगी, ना ही ये चार से कटेगी। अब देखो तीन से क्यों नहीं कटेगी, तीन से देखो ये हम इन्हें जोड़ेंगे, यहाँ पर पाँच प्लस दो सात हो जाएंगे, सात में नौ जोड़ेंगे तो सोलह हो जाएंगे, ठीक है। और अगर सोलह को हम तीन से भाग करेंगे तो तिपच पंद्रह आएंगे, एक शेषफल बचेगा, तो इसके मतलब ये संख्या तीन से विभाजित नहीं होगी, ठीक है। तो ऐसे कौन से पहाड़ से ये संख्या विभाजित हो जाएगी, तो ये संख्या विभाजित होगी तेईस के पहाड़े से। देखो तेईस का पहाड़ा पढ़ेंगे हम, ठीक है। तेईस दूना होते हैं छियालीस, ठीक। तो अब हम इसमें से तेईस दूना होते हैं छियालीस, ठीक है। तो बावन से छियालीस चले जाएंगे, बचेंगे कितने, छः। बावन से छियालीस चले जाएंगे, बचेंगे छः, ठीक है। छः वो हो गए, नौ इधर बचे थे तो संख्या हो गई उनहत्तर। अब तेईस का पहाड़ा कितने में पड़े जो उनहत्तर से ज़्यादा ना हो, कितनी बार में जाएगा, तो तेईस तिया उनहत्तर होते हैं तो तीन बार में जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान रखो इसे, ये तेईस एक अभाज्य संख्या है, ये सिर्फ ये तेईस से ही कटेगी और किसी से कटेगी नहीं। तेईस इक्कन तेईस। अब देखो यहाँ पर हमें तेईस मिल रहा है, यहाँ पर भी तेईस मिल रहा है, इसके मतलब ये हमारा एक जोड़ा बन गया, मिल गया जोड़ा कि नहीं मिल गया। तो ये तेईस आया है तो इसका जो आंसर आएगा वो तेईस ही आएगा, ठीक है। तो ये किसका वर्गमूल है, पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल तेईस है, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये मतलब आपको समझ में आया होगा सवाल। चलिए आगे लगाते हैं, ठीक है। आगे हमारा ये तीसरा नंबर वाला दिया गया है सत्रह सौ चौंसठ। तो सबसे पहले हमें सत्रह सौ चौंसठ लिख लेने हैं, ठीक है। फिर वही करेंगे, सबसे छोटी संख्या से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, विभा-, विभाजित करेंगे। दो अट्ठे सोलह, फिर यहाँ पर भी दो अट्ठे सोलह, दो दूनी चार, फिर दो से काटेंगे, दो चक्कू आठ, दो चक्कू आठ, दो इक्कन दो। अब देखो यहाँ पर एक बात गौर करनी है कि देखो इसका इकाई का अंक सम नहीं है, विषम है, तो ये संख्या दो से नहीं कटेगी। देखो ये दो, ये, ये चार कट जाएंगे, ये कट जाएंगे, लेकिन ये वाली संख्या नहीं कटेगी। तो हमें ये पता लगाना है ये संख्या तीन से कटेगी कि नहीं कटेगी? हाँ तीन से कट जाएगी। कैसे पता लगाया? देखो चार इन अंकों को जोड़ लेना, ये चार अंक, ये चार अंक, इन्हें जोड़ लिए आठ हो गए। अब इसे एक को जोड़ लेना नौ हो गए। अब नौ को अगर हम तीन से विभाजित करेंगे तो पूरा पूरा मतलब तीन से भाग चला जाएगा, ठीक है, शेषफल एक भी नहीं बचेगा। तो इसके मतलब ये संख्या तीन से विभाजित है। तो तीन से काटेंगे तो तीन इक्कन तीन, फिर तीन इक्कन तीन, यहाँ एक रुको रुको सॉरी गलत हो गया, तीन इक्कन तीन बचे यहाँ पर कितने, एक बचा यहाँ पर चौदह हो गए, और तीन चक्कू बारह, तीन चक्कू बारह बचे यहाँ पर दो हो गए इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है। अब देखो ये संख्या फिर अब, अब पता कर लगाएंगे कि तीन से कटेगी कि नहीं कटेगी। हाँ तो कट जाएगी। कैसे? देखो एक और चार पाँच होते हैं, पाँच और सात बारह होते हैं, बारह तीन से बारह जो इन संख्याओं का योगफल आया है बारह, बारह को तीन से विभाजित करेंगे तो पूरा पूरा विभाजित हो जाता है, तो इसके मतलब वो संख्या तीन से पूरी तरह विभाजित हो जाएगी। तो सबसे पहले क्या करेंगे, अब तीन से इसे काटो, तीन चक्कू बारह, तिपच पंद्रह ज़्यादा हो जाते, तीन चक्कू बारह चार बार ले जाओ, ठीक है। यहाँ पर बच्चे दो, अब यहाँ हो गए सत्ताईस, ठीक है, ठीक है, तीन का पड़ा चार बार पड़ा तो तीन चक्कू बारह, यहाँ पर चौदह से बारह चले जाएंगे, बचेंगे दो, यहाँ हो गए सत्ताईस, ठीक है। तो तीन नेम सत्ताईस, तीन नेम सत्ताईस। अब इसे पता करो ये कटेगी कि नहीं कटेगी। तीन से नौ और चार तेरह होते हैं, ये संख्या तीन से नहीं कट पाएगी। अब इसे काटो, चार से भी नहीं कटेगी ये, ठीक है, ये सात से कटेगी, सात से काटो, सात सते उनचास, फिर काटो इसे सात से, सात इक्कन सात। अब देखो ये जो हमारे जो गुणनखंड आए हैं इनका हम जोड़ा बना लेंगे, ठीक है, दो दो संख्याओं का। तो बनाओ जोड़ा भाई, ये दो, ठीक है, एक जोड़ा मिल गया, तीन का एक जोड़ा मिल गया और सात का एक जोड़ा मिल गया, ठीक है। तो इनका गुणनफल कितना होगा, तो इनका गुणा कर लो, तीन दूनी छः और छः सत्ते बयालीस, ऐसे कर लो कि सात तीन इक्कीस और इक्कीस दूना बयालीस, ठीक है। तो ये संख्या जो है सत्रह चौंसठ, ये किसका वर्गमूल है, मतलब सत्रह चौंसठ का वर्गमूल बयालीस आ गया, ठीक है, यही हमारा आंसर है।